हमारे फूड पॉइजन हो रहा है और है ना, हमारे को नहाने तक के अंदर भी इतना गंदा कोलगेट करने में पोटी का पानी आ रहा है। हमारे डेंगू हो जाएगा, मलेरिया हो जाएगा, हमें कौन बीमारी से बचाएगा।
दोबारा कंप्लेन करी तो वो जने तो आ गए थे, अभी 3-4 दिन पहले साफ करके गए, फिर दोबारा से भर गया। 20 दिन 25 दिन से यही ड्रामा चल रहा है।
कितनी बदबू है गली में, गेस्ट नहीं आते सुबह से शाम तक, इसमें बदबू में जीना पड़ रहा है।
अब जो इसका मतलब है, जिनके थ्रू ये दिया गया है कि हम मतलब कूड़ेदान को साफ करवाने की, तो ये जिम्मेदारी उनको है, मतलब उनको करवानी चाहिए। अब जब वही बैठ जाएंगे तो कौन कर सकता है।
एक दिन उठाएंगे, अब भी गाड़ी आई थी, आई तो इसको ऊपर करके चलेगी गाड़ी, कोई नहीं आता इधर।
नमस्कार दर्शकों, आप देख रहे हैं Jhalko Delhi. राजधानी में हम आपको अक्सर कई सारी खूबसूरतियों से रूबरू करवाते हैं। आज जो मेरे पीछे आप देख रहे हैं, ये कितना कमाल का नज़ारा है, कितनी गंदगी है यहाँ देखिए। अभी हम इस वक्त Madipur जेजे कॉलोनी के ए ब्लॉक में है। यहाँ के लोग इस तरीके से ये कूड़ा सड़क पर, आधी सड़क इस वजह से तो पूरे टाइम जाम रहती है। अभी देखिए कैमरे के सामने भी है, लाइन लगी है, लाइन बाय लाइन सभी गाड़ी वाले इधर से गुजरते हैं। छोटे बच्चे हैं, स्कूल से आते जाते छोटे बच्चे हैं। देखिए कैमरामैन जरा आप इधर दिखाइए, ये छोटे बच्चे हैं। कई बार यहाँ पे और भी कई हादसे हो चुके हैं और भी तमाम चीजें। यहाँ के लोग किस तरीके से किस परेशानी में रह रहे हैं, बहुत ही दुखद बात है। जी नमस्कार सर, बात बताइए, ये जो कूड़ा यहाँ फैला हुआ है कितने समय से है?
नमस्कार जी। ये काफी टाइम से है ये कूड़ा, ये डेली इतने का इतना आया था। ये Madipur का ए ब्लॉक का कूड़ा होना चाहिए ना, ये तो गांव तक का कूड़ा, कहाँ कहाँ का कूड़ा आता है इसमें। कूड़ा जहाँ से आ रहा है इनको बंद करो पहले तो। कूड़ा Madipur का ए ब्लॉक का तो जरा सा कूड़ा है, ये तो सारा बाहर से आ रहा है कूड़ा।
रिक्शा को लेकर इसी रास्ते से होकर गुजरते हैं। कितनी कितनी दिक्कत होती है बताइए कूड़े की वजह से?
जी जी
कूड़ा सड़क पर, आधे सड़क पर फैला हुआ है।
सर, यहाँ बहुत दिक्कत होती है कूड़े को लेके, कभी भी ये कूड़ा हटता ही नहीं है और कूड़े की वजह से आधी सड़क के आप देखिए तिहाई हिस्सा कूड़े में ही बना रहता है। बारिश होते ही इतनी गंदगी और इतनी बदबू आती है, उससे अनेक बीमारी होने का डर रहता है। क्या कर सकते हैं, अभी जिनका काम है उनको करना चाहिए।
कूड़ेदान के ठीक बगल में एक गुमटी है जहां पर दो महिलाएं गुमटी चलाती है और ये पूरी बदबू इनके नाकों में होकर गुजरती है, इनके घर में जाती है और कितनी परेशानी होती है। जी ये आपकी दुकान है अम्मा?
हाँ।
अब एक बात बताइए, जो कूड़ा है बता रहे हैं काफी समय से है,
बहुत दिनों से भाई है। अब भी गाड़ी आई तो ऊपर करके चलेगी और उठाती नहीं है कूड़े को। इतना गंद हो रहा है कि जब बीमार, जब चलते भी बीमार पड़ रहे हैं इस कूड़े से है। और हमारे बच्चे दो मर गए, पूछ लो, जवान जवान बच्चे मरे मेरे।
किस वजह से बच्चे मर गए?
यही हारी बीमारी से।
ये बदबू आती है, गंद होता पूरा।
अब हम ना बैठ कर रोटी खाते हैं तो हमको भी बदबू नहीं आएगी, उनका घर हो
नहीं, केवल बदबू ही नहीं, कई सारे कीड़े मकोड़े, बीमारियां आपके घर को होकर आते होंगे।
सब चीज है।
ये कूड़े की वजह से बहुत ज्यादा तकलीफ हो रही है आप लोगों को।
हाँ, हो रही है ना।
साफ सफाई कुछ नहीं हो रही।
अब तुम देख लो, नहीं हो रही है तो 10 दिन में एक दिन में आते हैं।
आते भी नहीं है जल्दी से,
कोई आता ही नहीं देखने, कोई नेता था कोई नहीं आया अभी तक। इतनी गंदी बदबू आती है, हैं?
नेता तो अपने वहाँ से तो आता है, नेता कौन है? नेता
बदबू आती रहती है, मच्छर इतने गंदे कीड़े, खाना खाते तो खाने में गिर जाते हैं मच्छर।
बीमारियां फैल रही है क्यों बारिश के टाइम
Madipur का कूड़ा यहाँ फेंका जाता है या फिर और भी जगहों से?
और भी जगहों से आते हैं,
Madipur गांव का आता है, कॉलोनी का भी आता है।
कॉलोनियों का सब जगह का
एक बात बताइए, नेता तो कहते हैं कि हम लोगों की भलाई के लिए काम करते हैं,
अपना भलाई कहीं भलाई करें, देख रहे हैं भलाई देख लो ना, मरने का चक्कर है।
यहाँ के विधायक ने भी कई सारी चीजें कही थी कि हमारे इलाके में सबसे ज्यादा साफ सफाई है, चीजें अच्छी है,
ये खत्ता उड़ जाए इधर से, ये खत्ता उड़ जाए इधर कैसे? ये खत्ते से बीमारी भी है। देख इधर मंदिर भी है, इधर भी मंदिर है, तो कोई पूजा भी करने आती है तो बेचारी डर के निकल के ऐसे दूर दूर से जाती है।
इस सड़क से होकर कई सारे बच्चे भी आते जाते हैं।
वो देखो अप डाउन यहीं से होता है सबका, बट ये है ना कि कूड़ा यहाँ पे चलो खत्ता है अंदर तक, मगर मान लो कूड़ा पड़ा तो ठीक, कोई दिक्कत नहीं है। वो पूरा देखो आप खुद बाहर रोड तक आ रहा है, तो उसमें कई बार क्या अब बच्चों का स्कूल का छुट्टी का टाइम हो गया और बच्चे आएंगे, ट्रैफिक होता है तो वैन वगैरह रुकती है और बच्चों की स्मेल क्या अंदर जाती है, उससे क्या बीमारी का खतरा है।
कि जो कूड़ेदान का जो घर बनाया गया है वो इस दीवार तक बनाया गया है, लेकिन आप देख सकते हैं जितना बड़ा घर है इनका, इनसे आधी जगह पर तो सड़क छेक रखी है इस कूड़ेदान ने। इस कूड़ेदान से सबसे ज्यादा समस्या लोगों को हो रही है बदबू की वजह से, बीमारियों की वजह से। यह बीमारियों का घर है, सड़क पर कूड़ा नहीं है।
पब्लिक को भी हो रही है, आने जाने वालों की भी आप देख रहे हो, रोड पे आता है जाम लग जाता है सारा, यहाँ तक का रोड है सिंगल ही, इधर तो देखो ना सारा रोड पे आ रहा है।
कितनी समस्या है?
पानी है, ये तो काफी दिन हो गए,
काफी दिन हो गया, तो साफ सफाई नहीं हो रही है बिल्कुल
नहीं। उठाते हैं आप, जैसे कल रात को उठा लेंगे, 2-4 दिन फिर आएंगे उठा ले जाएंगे।
सफाई कहाँ से होएगी जब लोग वोट बेच के खा जाएंगे, पैसा ले लेते 5-5 हजार रुपए, वोट बेचे आते हैं तो नेता कहाँ से सफाई करेगा इस एरिया के अंदर? अपनी गलती नहीं बताती पब्लिक, नेता का बिल फाड़ देते, अपनी भी गलती बताया करो। हम वोट देते हैं और पैसे लेते हैं।
एक बात बताइए, वोटिंग के टाइम पब्लिक भी पैसे लेते हैं, नेता भी पैसे बांटते हैं, बाद में सारा बिल नेता पर फाड़ा जाता है कि नेता की गलती, आप नहीं काम कराते हैं। तो एक बात बताइए, ये जो पब्लिक है, ये पब्लिक पैसे लेकर भी किसी किसी की वफादारी नहीं कर रहे हैं।
भाई मैं किसी के पक्ष नहीं ले रहा, कमी सारी पब्लिक के अंदर है, नोट ले लेती है और वोट बेच जाती है, तो नेता कहाँ से काम करेगा?
Madipur का हमने आपको पूरा नजराना दिया किस तरीके से सड़क पर कूड़ा फैला हुआ है, सार्वजनिक शौचालय की हालत इतनी बुरी स्थिति में है। इसके साथ ही साथ शिवर की समस्या राजधानी में हर जगह देखते हैं, यहाँ पर भी वही समस्या है। शिवर का पानी सड़कों पर मिलता है जब भी बारिश होती है। मैम एक बात बताइए, आपके घर के ठीक बाहर इतना गंदा पानी, इतनी बदबूदार, मैं भी यहाँ पे महसूस कर पा रहा हूँ,
भाई हम तो इतना दुखी है कि पीने के पानी के अंदर लेटरिन बाथरूम का पानी पिया जा रहा है, हमारे फूड पॉइजन हो रहा है और है ना हमारे को नहाने तक के अंदर भी इतना गंदा कोलगेट करने में पोटी का पानी आ रहा है। हमारे डेंगू हो जाएगा, मलेरिया हो जाएगा, हमें कौन बीमारी से बचाएगा? ऐसे तो कहते हैं टंकी के ऊपर जुर्माना लगाएंगे, मच्छर के ऊपर आते हैं मलेरिया वाला, अरे टंकी का ढक्कन ढको।
देखने के लिए
इसके लिए एक दिन भी नगर निगम वाले क्यों नहीं आते? कहाँ चले गए एमसीडी वाले? है हमारा आज रोटी खाना हराम होता है, सुबह उठते हैं मुंह इतना कड़वा होता है, हमारी हालत पूछो क्या है।
उल्टी आ जाती है सुबह उठते ही।
और चाय नाश्ता करने का टाइम होता है, सुबह इसकी शिकल देखो हम कैसे जी रहे हैं। हमें पता है लोग ऐसे कहते हैं कि ढक्कन डब्बे को डस्टिंग ढक के रखो, और इसे कौन ढकेगा? ये गली में मकान के एमसीडी वाले आते हैं,
लेकिन एमसीडी वाले तो कहते हैं जगह जगह हम साफ रखते हैं, समय समय पर जाते हैं कूड़ा उठाने, साफ सफाई रहती है,
क्या सफाई रखते हैं?
आज कितने दिन हो गए, महीना भर हो गया, कोई साफ नहीं करता।
एक देखो इस गली के अंदर हमें कितने साल हो गए देखते हुए इन लोगों को, अभी इस गली की अंदर की लाइन ना पूरी भरी हुई है, ऐसा कुछ नहीं है जो गली की लाइन बदलवाओ,
बहुत ज्यादा कूड़ा भरा पड़ा है इसके अंदर, निकालते नहीं है, से
निकालते नहीं।
निकालते नहीं।
मारते और चले जाते हैं।
हाँ, हर
यही वो कूड़ेदान और शिवर की बात कर रही है कि किस तरीके से यहाँ पर। और देखिए छोटे बच्चे ना किसी तरीके से यहाँ ईंटा डालकर इस सड़क को पार करते हैं। अभी तो आपको यह कम दिख रहा होगा, लेकिन जब बारिश होती है यह पूरा इलाका भर जाता है। जी नमस्कार,
मैं कंप्लेन करती हूँ, कंप्लेन करने के बाद वो बोलते हैं 1916 एमसीडी वालों पे, वो हमसे क्वेश्चंस पूछते हैं कि आपका सीवर कौन सा है, फिर हमसे कंप्लेन करते कहते हैं 24 आवर्स में आपको दे दिया जाएगा, सर्विस प्रोवाइड हो जाएगी, और कोई आता नहीं है।
कहाँ पर कंप्लेन करते हैं आप? ओके,
एक बार कंप्लेन करी थी, ये काफी बार हो चुका है।
और ये कितनी बार आपके साथ हुआ है?
I think 15 दिन से ये गटर भरा हुआ है और मैं 7 से 8 बार।
ठीक है, आपके पास कोई रिसिप्ट है जब आपने कंप्लेन की हो? आपको कुछ ऑनलाइन डॉक्यूमेंट कुछ तो रिसिप्ट मिलती होगी।
नहीं, उन्होंने मुझे कहा कि मैं आपको रिसिप्ट भेज दूंगा और वो भेजते नहीं है। वो कहते हैं कि 24 आवर्स में आपकी कंप्लेन एक्सेप्ट हो जाएगी और वो आ जाएंगे। एक ही बार आए थे अभी।
ये सारा जो प्रोसेस आप बता रही हैं ये कॉल पे होता है या फिर मैसेज के थ्रू?
हाँ, नहीं, कॉल पे, कॉल पे, कॉल पे एक बार आए थे, एक बार आए थे।
कॉल पे। तो आगे से आप इस बात का ध्यान रखिए कि कॉल की रिकॉर्डिंग किया करें या फिर उनसे रिसिप्ट लिया करें जबरदस्ती की मुझे रिसिप्ट चाहिए, क्योंकि आपका कंप्लेन रजिस्टर हुआ है कि नहीं हुआ है, you should know कि आपको जानकारी होनी चाहिए कि आपको कैसे पता कि आपकी कंप्लेन रजिस्टर की है कि नहीं की है उन्होंने।
एक बार कंप्लेन करी थी तो एक बार तो उन्होंने भेज दिया था, फिर उसके बाद दोबारा कंप्लेन करी तो वो जने तो आ गए थे अभी 3-4 दिन पहले साफ करके गए, फिर दोबारा से भर गया।
ठीक
20 दिन 25 दिन से यही ड्रामा चल रहा है।
है, महिलाएं तो बहुत ज्यादा परेशान है, महिलाएं पूरे टाइम घर पर रहती हैं और इसी बदबू को महसूस करती हैं।
देखो महिला क्या, सारे ही देखो बुजुर्ग भी परेशान हैं, बच्चे भी परेशान हैं। बच्चे खेलते हैं इसमें सीवर के पानी में गिरते हैं, निकलने बढ़ने में सबको परेशानी हो रही है। कोई भी आता है गली में बदबू इतनी, आप भी देख रहे हैं कितनी बदबू है गली में, गेस्ट नहीं आते हैं, सुबह से शाम तक इसमें बदबू में जीना पड़ रहा है, मच्छर, मलेरिया। अब आप देखते हो वो आते हैं डेंगू वाले, कहते हैं टंकी दिखाओ तुम्हारा, टंकी में कीटाणु तो नहीं है, टंकी का ढक्कन बंद है, कोई टायर तो नहीं है तुम्हारे ऊपर, कोई खुला बर्तन तो नहीं है। अब ये देखो इसको कितना ये खुला है, इसमें मच्छर भी हो रहे हैं, कीटाणु भी हो रहे हैं, ये कोई बीमारी फैलेगी, कौन जिम्मेदार होगा इसका?
प्लीज हमें कोई रास्ता बताए, हाथ जोड़ के सरकार से ये रिक्वेस्ट करती हूँ मैं कि हमें कोई ऐसा रास्ता दिखाए कि एप्लीकेशन कहाँ डाले, इसकी लाइन चेंज करो और नया सीवर लाइन डलवाओ, ताकि पूरे को गली में सबको, बच्चों को कोई दिक्कत नहीं।
सबको चैन की सांस आ पाए, किसी प्रकार की परेशानी न हो।
हाँ, मेरी हाथ जोड़ के विनती यही है,
यहाँ के लोगों की विनती केवल इतनी है, हमें कोई टेम्पररी सॉल्यूशन नहीं चाहिए, परमानेंट सॉल्यूशन चाहिए।
नहीं बस हमें कोई।
दर्शकों, हमने आपको तस्वीरों के माध्यम से सार्वजनिक शौचालय, सड़क पर किस तरीके से कूड़ा फैला हुआ है और सीवर की समस्या, Madipur के जेजे कॉलोनी की पूरी कहानी बताई। यहाँ की स्थिति इतनी दयनीय है कि स्थानीय लोगों को बहुत ज्यादा तकलीफ हो रही है। अभी मेरे पीछे ठीक बहुत तेज बारिश हो रही है, इसलिए हम इस वीडियो को यहीं अंत कर रहे हैं। मगर ये जो खबर है ये हर घर पहुंचना चाहिए, हर एक के यूट्यूब पर यह खबर दिखना चाहिए। फिलहाल इस खबर पर हम आपको इतना ही दिखा रहे हैं। आप देख रहे हैं Jhalko Delhi, Cameraman Naresh के साथ मैं Shamiranjan. धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।